Hello dear, good evening and most welcome to Engineers Adda. क्या हाल चाल है आपके मेरे दोस्त, कैसे हैं आप सब लोग? I hope काफ़ी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सबको पता है कि आप लोगों का क्रिसमस डे तो हो चुका है ना, आप लोगों का क्रिसमस डे तो हो ही चुका भाई। और अब बारी है कि आने वाला जो क्रिसमस है उसको सिलेक्शन के तौर पे मनाया जाए, मतलब ये कि उस पर आपकी नौकरी लग जाए, समझ गए। एक बार सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि सेशन को एक बार लाइक कर दीजिएगा और अपने अपने ग्रुप में क्या करना है आपको शेयर करना है। मैं यहाँ पर जो आपको पढ़ा रहा हूँ bmc एक बहुत नंबर वाला सब्जेक्ट है। आपका कोई भी एग्जाम हो एक्स वाई जेड, सभी एग्जाम में bmc पूछी जाती है और बढ़िया से अच्छे लेवल पर पूछी जाती है। एक बात याद रखिएगा, ठीक ना। तो स्वागत है, मैं आपको स्टोन पढ़ा रहा हूँ। स्टोन का पहला लेक्चर हो चुका है कल और आज सेकंड लेक्चर है। तो हमारे साथ जयेश चौहान, एस यादव, बिक्की सिंह, सभी लोगों का स्वागत है। रवि यादव यार, सभी लोगों का स्वागत भी है। और प्रणाम भाई, प्रणाम यार, गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। अरे वाह यार, क्या बात है, शानदार यार, बहुत ही शानदार यार। फटाफट सेशन को एक बार लाइक करेंगे और सेशन को स्टार्ट करता हूं मैं। I mean okay Ravi Yadav, good, प्रणाम भाई यार। चलो स्टार्ट किया जाए सेशन, क्यों मेरे भाई स्टार्ट किया जाए सेशन? बताओ सेशन को स्टार्ट किया जाए क्या? एकदम सर अनुमति है। अरे thank you भाई, वेरी गुड वैभव। चलो स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको कल क्या क्या पढ़ा दिया था स्टोन में। देखिए हम ये चाहते हैं कि अगर एक भी दिन आपका नुकसान ना हो, हम छुट्टी पर भी होते हैं उसके बाद भी आपको प्रोवाइड कराते हैं क्या वीडियो लेक्चर, ताकि आप लोगों का एक भी दिन का नुकसान ना हो, क्योंकि हमें पता है आप हमसे जुड़ चुके हैं भाई, ये एक इंटरनल कनेक्शन हो ही चुका। जय हिंद भाई, चलो स्टार्ट करते हैं। एकदम भाई एकदम। तो चलो स्टार्ट करते हैं। क्या होता है रॉक एंड हार्डनेस आपको कल बता दिया था, रॉक और स्टोन में क्या डिफरेंस होता है, इनके मिनरल्स के बा, बारे में बता दिया था। क्वार्ट्ज आपका फेल्सपर, माइका, डोलोमाइट। तो क्वार्ट्ज सबसे ज़्यादा क्वार्ट्ज जिसमें पाया जाएगा उस स्टोन में, उस स्टोन में रेजिस्टेंस और हार्डनेस दोनों बहुत ज़्यादा पाया जाएगा। इसके बाद माइका की क्या प्रॉपर्टी होती है अभी आपको दिखाऊंगा। माइका दो तरीके का होता है। अच्छा, आपने व्हाइट माइका और ब्लैक माइका पढ़े हैं कि नहीं? क्यों मेरे भाई, व्हाइट माइका और ब्लैक माइका पढ़े हैं कि नहीं? शायद मुझे लगता है कि आप लोग नहीं पढ़े। व्हाइट माइका और ब्लैक माइका आपने पढ़ा है? नहीं पढ़े। तो आज मैं पढ़ाऊंगा आपको व्हाइट माइका, व्हाइट माइका और ब्लैक माइका दोनों आपका मिका दोनों पढ़ाऊंगा, ठीक ना। और आज बहुत कुछ भी ऐड करूंगा जैसे आगे आगे मिलता जाएगा। ये तो सारा कुछ आपको पढ़ा ही दिया गया था, ये कल आपको सारा कुछ पढ़ा दिया था ना। और इसके बाद बिल्कुल यार चौहान भैया यार पीडीएफ कल वाली भी शेयर कर दूंगा, आज वाली दोनों मिलाकर आज पीडीएफ आपकी शेयर कर दूंगा मैं, ठीक। यहाँ पर आप ये सारा कुछ देख लिए होंगे, लस्टर क्या होता है, स्ट्रीक क्या होता है। इसके बाद मैं आपको ये सारा कुछ समझा दिया था, igneous rock, sedimentary rock, metamorphic rock. तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हाइपरबाइसल रॉक देखे होंगे ना, हाइपरबाइसल रॉक, चलो हाइपरबाइसल रॉक का एग्जाम्पल बता दीजिए। हाइपरबाइसल रॉक का एग्जाम्पल किसी को याद है? हाइपरबाइसल रॉक का एग्जाम्पल क्या होगा? आप सभी लोग जितने भी लोग हैं यार, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट का अंगूठा दर्द हो रहा है क्या सेशन को लाइक करने में? एक मोटिवेशन आना चाहिए भाई। आज आपको पता है कि आज SSC je ने जो 2023 में जितने भी बच्चे सिलेक्ट हुए ना, सबका सीट, वैकेंट सीट एकदम दिखा दिया है कि इतने सीटों पे हम फिल करेंगे आपको। डोलोमाइट नहीं वैभव नहीं, डोलेराइट है शायद, डोलेराइट। ओके चलो, और इसके बाद ये था आपका, ये सारा कुछ हो गया था, ये आपका यहाँ पर तो सारा कुछ कवर करवा दिया था, कल ही कवर हो गया था स्ट्रेटिफाइड, अनस्ट्रेटिफाइड, फोइलेटेड रॉक। तो यहाँ पर एक ही चीज होता है। बिल्कुल शुभम साहब बिल्कुल भेज दूंगा भाई। डे फाइव के यार ऐसा नहीं याद कि डे फाइव में क्या चला था, आप कंटेंट मुझे लेकर भेज दीजिए बस हो गया। डोलेराइट एकदम यंग कुमार एकदम बहुत बढ़िया यार। ग्रेनाइट नहीं है ब्लॉक्स, ग्रेनाइट नहीं है, ग्रेनाइट्स गैब्रो आपका नहीं है, ये दूसरे एग्जाम्पल है, ठीक है ना, हाइपरबाइसल, ओके वेरी गुड। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि they have the tendency to split up only in a defined direction, एक डायरेक्शन में most of the metamorphic rock have foliated structure, ठीक है ना। और इसके बाद आपका फिजिकल स्ट्रेटिफाइड ये सारा कुछ यहाँ तक आपका सारा कुछ हो चुका था। यहाँ इसके एग्जाम्पल भी आपको लिखाना था तो इनके एग्जाम्पल लिखवा देता हूँ और आगे बढ़ता हूँ, टाइम नहीं बर्बाद करता, ठीक ना। टोलेराइट, यहाँ पर स्लेट आपका आर्जिलेसियस रॉक किसको बोलते हैं, सिलिसियस रॉक किसको बोलते हैं, कैलकरस रॉक किसको बोलते हैं। यहाँ से स्लेट से एल ए टी निकाल कर क्या बना दोगे, लेटेराइट, लेटेराइट और केओलिन, और केओलिन। ये किसके एग्जाम्पल हो जाएंगे आपके, आर्जिलेसियस रॉक के। किसके एग्जाम्पल होंगे आपके, आर्जिलेस, आर्जिलेसियस रॉक के, ओके। और कैलकरस में मार्बल आपका हो जाएगा, लाइमस्टोन आपका हो जाएगा, लाइमस्टोन आपका हो जाएगा, और आपका हो जाएगा मार्बल, लाइमस्टोन आपका हो गया, मार्ल हो गया, ठीक ना। ये तीनों किस में आएगा, कैलकरस में आएगा। बाकी बचे हुए किस में आप रख देंगे, बाकी बचे हुए आप सिलिसियस में रख देंगे। ओके भेज दूंगा भाई, भेज दूंगा। शुभम साहा अगर आप ग्रुप में जुड़े होंगे ना तो भाई पूरी की पूरी पीडीएफ ही उसमें पड़ी हुई है। चलो क्वेरिंग ऑफ स्टोन, क्या क्वेरिंग ऑफ स्टोन, स्टोन की क्या करना, क्वेरिंग करना। क्वेरिंग मतलब क्या होता, निकालना। स्टोन को किस तरीके से निकालते हैं, एक्सकावेटिंग करते हैं, या एक पहला क्या होता है एक्सकावेटिंग करते हैं, दूसरा वेजिंग एक टेक्निक है, वेजिंग एक टेक्निक है, हीटिंग द्वारा, ब्लास्टरिंग द्वारा, ठीक ना, ब्लास्टिंग द्वारा। अभी ब्लास्टिंग की एक बात आपको करूंगा कि अगर आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में आप जवाब दीजिएगा कि अगर अभी नोट मत करिए कुछ भी, आप नोट मत करिए, आपको भाई पूरी की पूरी पीडीएफ मिल जाती है आपके टेलीग्राम ग्रुप पर, और अगर आप ऐप डाउनलोड किए ना वहां पर भी मिल जाती है। अगर आप बताइएगा पानी के अंदर बनाना है, ये यहाँ पर पूरे में पानी भरा हुआ, पूरे में पानी भरा हुआ है और मुझे इसके अंदर ये वाला ब्लॉक निकालना है, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? दो मेथड होते हैं, रॉक रॉक एंड कोडाइट, ये दो मेथड हैं जिसके वजह से, ये मेथड नहीं है भाई, ये एक्सप्लोसिव है दोनों, रॉक रॉक एंड कोडाइट। जब पानी के अंदर रॉक रॉक मैं फेंकूंगा ना तो ब्लास्ट होता है बहुत तेजी से। और अगर मुझे टनल बनाना हुआ तो क्या यूज करते हैं, लिथोफैक्टर यूज करते हैं। अभी आपको लिखवा रहा हूं ब्लास्टरिंग में। Okay, seasoning of the stone, stone की क्या करना, सीजनिंग करना सर। सीजनिंग कैसे होगी, यहां पर कुछ पॉइंट्स इंपॉर्टेंट मैं लिखवा देता हूं। छह से बारह मंथ, कितना, सिक्स से ट्वेल्व मंथ। ये बात तो सर सबको पता थी कंप्लीट सीजनिंग के लिए, लेकिन यहां पर क्या है, अब freshly cut stone carrying some natural moisture known as quarrying sap. Quarrying sap is a mineral solution and react chemically with the mineral constituent when the stone is exposed the atmosphere. The stone become harder and compacted after this. इसके बाद the dressing before seasoning improve the weather resistance of stone. अभी जाइएगा आईएएस में चेक कर लीजिएगा, ये वाली लाइन आया है, आईएएस में चेक करिएगा, ये वाली लाइन अभी आप में आई थी और आपके JE लेवल पर कई बार आ चुका है कि सीजनिंग ऑफ स्टोन कितना होता है, छह से बारह मंथ होता है। कितना, छह से बारह मंथ होता है। जो भी पॉइंट आपको बता रहा हूं, dressing of stone, dressing of stone क्या होता है, अगर हमारे हाथ में कुछ लग जाता है तो क्या करवाते हैं हम, ड्रेसिंग करवाते हैं। वैसे ही dressing of stone is done immediately, ये वाली लाइन भी आपके एग्जाम में आता है कि dressing of stone is done immediately after quarrying, मतलब खुदाई से निकलने के बाद तुरंत उसका क्या कर देते हो, ड्रेसिंग कर देते हो। और बिफोर सीजनिंग, सीजनिंग के पहले is achieve less weight and transportation, और सीजनिंग के पहले क्या कर देते हो, इसका ड्रेसिंग कर देते हो, एकदम याद रखिएगा। तो ये दोनों पॉइंट आपके एग्जाम में, आईएएस में और आप में भी, आप जब कोई भी एग्जाम देने जाओगे ना, अगर स्टेटमेंट वाला बनता है तो जरूर इस तरीके का बनेगा आपका आंसर। अगला, अगली अगर बात किया जाए कि characteristic of the good building कैसा होना चाहिए, अपीयरेंस देखने में अच्छा होना चाहिए, स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए, फ्री फ्रॉम कैविटी नहीं होना चाहिए, टेक्सचर नहीं होना चाहिए, मतलब जो यूनिफॉर्म टेक्सचर होना चाहिए, स्ट्रेंथ कैसा होना चाहिए, it should have strength between sixty to two hundred, याद रखिएगा। लेकिन कॉमन बिल्डिंग के लिए ये गलत हो जाएगा। For common building, for common building के लिए compressive strength should be greater than, sorry, compressive strength should greater than hundred megapascal, सौ मेगापास्कल से ज़्यादा होना चाहिए कॉमन बिल्डिंग के लिए। और एक चीज़ बता दूं मैं, आप लोगों का आज स्टोन एकदम फिनिश हो जाएगा, स्टोन फिनिश हो जाएगा। कल से मैं आपको पता क्या पढ़ाने वाला हूं, कल से मैं आपको टिम्बर पढ़ाने वाला हूं, और सही बता रहा हूं, टिम्बर में जान लगा दूंगा। और याद रखिएगा, कल अगर आप यहां पर जुड़ेंगे ना, कल अगर आप अपने इस ग्रुप में जुड़ेंगे तो आपको बहुत कुछ कंटेंट सीखने को मिलेगा और मजा भी आएगी आपको। ओके, तो यहाँ पर आपका वेट, हार्डनेस, टफनेस, पोरोसिटी, ये सारा कुछ आप पढ़ चुके होंगे। हाँ, वाटर एब्जॉर्प्शन की अगर बात किया जाए, यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन लेवल पे क्वेश्चन आता है। क्या सैंड स्टोन, देखिए सैंड स्टोन और लाइम स्टोन, इन दोनों के पास वाटर एब्जॉर्प्शन टेन परसेंट होता है। लेकिन यहाँ पर आप ना एक स्लैट देख लीजिए, नीच देख लीजिए, आपका एसएससी के लास्ट ईयर ही पूछा गया था, दो साल हो गया था, वहां पर यह पूछा गया था कि स्लेट का वाटर एब्जॉर्प्शन कितना है। तो कुछ बुक में नहीं भाई, डायनामाइट बिल्कुल नहीं होगी भाई, बिल्कुल नहीं होगी, पूरा हो ही पॉसिबल ही नहीं। कहीं कहीं पर आपका जीरो से वन परसेंट भी लिखा होता है, याद रखिएगा, कई बुक में जीरो से वन परसेंट भी लिखा जाता। इसीलिए जो स्लेट होता है ना, स्लेट को क्या करते हैं हम अपने घर पे बोर्ड वगैरह बनवा देते हैं। जो बड़े लोग होते हैं ना भाई, उनका जो घर पे बोर्ड वगैरह स्विच बोर्ड जो लगा होता है ना, स्लेट का लगा होता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है भाई, लेकिन थोड़ा महंगा आता है। क्यों? वाटर एब्जॉर्प्शन जीरो परसेंट है। क्यों? क्योंकि आपका जो वाटर है ना, यही करंट को फ्लो करवाता है। अगर जब यही वाटर ही नहीं रहेगा तो कहाँ से करंट फ्लो होगा? ठीक, यहाँ तक आप समझ लीजिएगा। स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना होगा? Specific gravity of the stone का कितना हो? Two point, two point four से टू पॉइंट सेवन। याद रखिएगा कई बुक में ये टू पॉइंट फाइव भी गिवन है, टू पॉइंट फाइव से टू पॉइंट नाइन भी गिवन है, ये भी याद रखिएगा। ठीक, और जैसे अगर मैं बात करूं आपका stone should be fire resistance, ये कैसा होना चाहिए? फायर रेजिस्टेंस होना चाहिए। और it can be withstand temperature up to 800 degree centigrade. अच्छा, ये 800 सेंटीग्रेड से आपको कुछ समझ में आया? 800 सेंटीग्रेड से आपको कुछ समझ में आया? शायद ना समझ में आया तो मैं बता दूं, जब आप लाइम पढ़े होंगे, चूना पढ़े होंगे ना मेरे दोस्त, तो चूने को कैल्सिनेशन प्रोसेस में लाइम स्टोन को, लाइम स्टोन को बयालीस forty two point five two kilo calorie जब एनर्जी देंगे और उसको रेड करेंगे तो वहां पर जो टेम्परेचर होता है 800 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? कैल्सिनेशन बोला जाता है। मतलब उसको जैसे मैंने स्टोन लिया, स्टोन को एकदम रेड तक, लाल तक गर्म करके छोड़ दिया, 800 डिग्री टेम्परेचर होता है। इस तरीके से अगर वो सेम वर्ड अगर कहीं आ जाए तो आपके दिमाग में आना चाहिए। ठीक, यहां पर आपका durability of stone, durability of the stone में अगर देखा जाए खूब क्वेश्चन आता है। ड्यूरेबिलिटी ऑफ स्टोन की अगर बात किया जाए तो यहां पर देखिएगा ड्यूरेबिलिटी टिकाऊपन एक स्मिथ टेस्ट होता है। स्मिथ टेस्ट काहे में होता है, कैसे याद आप रख लेंगे। स्मिथ टेस्ट भाई ड्यूरेबिलिटी, ये साउथ अफ्रीका का स्मिथ है ना, स्टीव स्मिथ यार बहुत चलता भाई। टेस्ट वेस्ट में देखो ना उतर जाता, ले चटाचट खेलता रहता है, ठीक ना। ब्रॉड टेस्ट किसके लिए किया जाता है? फ्रॉस्ट एक्शन के लिए। ये एक चीज पूछ लेता है, ब्रॉड टेस्ट काहे के लिए? Frost action, frost, frost action के लिए, ठीक ना। स्मिथ टेस्ट आपका सॉल्युबल सुनिए, एक तो ड्यूरेबिलिटी मेजर करता है, दूसरा करते क्या है, इसको करने के लिए जैसे मैंने ये स्टोन लिया, इसको पानी में डाल दिया। अब बताओ अगर ये स्टोन के अंदर कोई धूल कण पार्टिकल होंगे तो सब पानी के साथ क्या कर जाएंगे, घुल जाएंगे। क्या कर जाएंगे, घुल जाएंगे, ठीक ना। इससे Smith test, acid test, crystallization test, ये तीन टेस्ट होते हैं। तो ब्राग टेस्ट आपसे पूछा जाता है, फ्रॉस्ट एक्शन के लिए होता है। ओके, अगले पे आर्टिफिशियल स्टोन, क्या आपने सुना आर्टिफिशियल स्टोन? बिल्कुल सुन लीजिए आर्टिफिशियल स्टोन क्या होते हैं, कितने तरीके के होते हैं, ये आपके एग्जाम में आता है। स्टीव स्मिथ ऑस्ट्रेलिया, एकदम सही बात है। निगम आप जानते होंगे स्टीव स्मिथ बहुत ड्यूरेबल है भाई, बहुत टिकाऊपन है। और एक चीज बता दो, इस सेशन को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आप अगर पेड में एक बार पढ़ ले रहे हैं और यहां पर भी पढ़ ले, ले पढ़ ले रहे हैं ना, तो आपके दिमाग में चीजें एकदम कंपैक्ट हो जाएंगी, बैठ जाएंगी। अगला आर्टिफिशियल स्टोन की अगर बात करता हूं मैं, तो यहां पर देखिएगा गार्लिक स्टोन, ये वो वाला गार्लिक नहीं आपके खाने वाला। गार्लिक स्टोन में क्या होगा, moulding of iron slag and Portland cement. अब सुन लीजिए, गार्लिक स्टोन कहाँ यूज किया जाता है, आपका आयरन स्लैग होता है ना, आयरन स्लैग होता क्या है मैं बता दूं, और पोर्टलैंड सीमेंट मिला के, पोर्टलैंड सीमेंट आयरन स्लैग होता क्या, अगर आप स्टील इंडस्ट्री में जाइए, स्टील इंडस्ट्री में जाइए, इसकी इंप्योरिटी निकलती है। जब आप स्टील को एकदम रेड कर देंगे ना, एकदम लिक्विड फॉर्म में कर देंगे, तो ऊपर एक लेयर आ जाती है, वो लेयर निकाल दी। जैसे आपने चीनी चाशनी आपने खाया होगा, तो भाई चाशनी के ऊपर एक ब्लैक कलर का आ जाती है, इंप्योरिटी जिसको बोलते हैं, गंदगी, वो भी बहुत अच्छी होती है मास कंक्रीट के लिए, ठीक ना। उसको क्या करते हैं, उसको निकाल लीजिए, उसको निकालने के साथ सीमेंट के साथ मिलाकर जो आप स्टोन बनाएंगे आर्टिफिशियल स्टोन बुलाएंगे बोलेंगे। कंक्रीट ब्लॉक क्या होता है, these are cast at site construction of the pier are the use the step window sill के लिए। रैंसम स्टोन किसको बोलते हैं, ये भी और विक्टोरिया, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। रैंसम स्टोन क्या होगा, mixing of soda silicate with cement, cement को सोडा सिलिकेट के साथ मिलाओगे और डेकोरेटिव फ्लोर के लिए यूज किया जाता है। गुड इवनिंग निशा, बहुत दिन बाद आप आई हैं। विक्टोरिया स्टोन क्या होता है ये बताइए, विक्टोरिया स्टोन क्या होता है, दीज आर ग्रेनाइट पीसेस. यहां पर क्या होगा, आप ग्रेनाइट पीसेस को surface harden by keeping the immerse soda silicate के साथ दो मंथ के लिए। भाई ग्रेनाइट के पीसेज ले लीजिए, ग्रेनाइट के पीसेस को क्या करिए, सोडा सिलिकेट में डाल दीजिए, तो क्या बोलते हैं, विक्टोरिया स्टोन। मैं एक चीज बता दूं, अभी आज जो आया हुआ है एसएससी JE ने, एसएससी की तरफ से, पता है चार सौ इक्कीस एक है, चार सौ पच्चीस एक है, इस तरीके से देखा जाए तो करीब यार ग्यारह सौ पोस्ट हैं भाई सिविल की, और चार सौ इक्कीस सी पी डब्ल्यू डी यार बहुत है, और ये बी आर ओ समझ गए, इतनी सीट है। अब आप ये समझ लीजिए कि, और अभी ठीक है नहीं साहब, अगले साल मैं उम्मीद करता हूं कि एसएससी 2024 में कहीं ना कहीं अगर आपकी 1100 प्लस सीटें हैं तो आप ये मान लीजिए कम से कम 1600 civil की सीटें आएंगी। और ये भी यकीन मानो अगर एक बार सीपीडब्ल्यूडी क्लियर हो जाता है ना, अगर एक बार बस एकदम बढ़िया भाई, अगर एक बार क्लियर हो जाता सीपीडब्ल्यूडी, जिंदगी भाई सुधर जाएगी आपकी। क्या जिंदगी सुधर जाएगी, याद रखिएगा, समझ गए, लाइफ सुधर जाएगी। इस वजह से बोल रहा हूं कि एकदम लग जाओ यार, जितने कड़ी मेहनत कर सकते हो, बस पांच महीने अपने आप को दे दीजिए। हाँ बिल्कुल, सोलह सिलिकेट में पांच महीने की, कुल पांच महीने आप अपने आप को दे दीजिए, बस कुछ नहीं करना, पांच महीने में बस पढ़ाई करना है आप, हो गया। जितनी हेल्प चाहिए यार, हम लोग यहाँ पर प्रेजेंट हैं, किसी भी तरीके की हेल्प चाहिए यहाँ पर हम लोग हेल्प करने के लिए प्रेजेंट हैं भाई। आप बताओ, आप लोगों के लिए अगर छुट्टी भी होती है, कल क्रिसमस थी, छुट्टी थी, लेकिन आपके लिए वीडियो आई, ऐसा है ना, आप समझ सकते हैं कि आपके लिए टीचर कितना कुछ करता है। बिटुमिनस स्टोन क्या होता है, ग्रेनाइट और diorite are impregnated with the prepared of the refined tar bituminous stone, ठीक ना। आर्टिफिशियल मार्बल क्या हो गया, made of the Portland gypsum cement and sand. भाई आर्टिफिशियल मार्बल जो होता है ना, आप देखते होंगे आजकल राजा को जो सिंहासन वासन बनाए जाते हैं तो उसी इसी स्टोन से बनाए जाते हैं। चलो यहाँ तक तो बात ठीक थी। स्टोन मेसनरी, स्टोन मेसनरी के पहले मैं बहुत कुछ ऐड करना चाहूँगा अभी आपका, तो मैं ऐड करना क्या चाहूँगा यहाँ पर देखिएगा आप लोग, ओके, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ यहाँ पर पॉइंट्स हैं जो कि यहाँ पर नहीं मिलेंगे, वो मेरे नोट्स पे मिलेंगे, ठीक। और यहाँ पर मैं आपको लिखाऊंगा एक्सप्लोसिव कंपोजिशन, कंपोजिशन, कंपोजिशन के बाद क्या है आपका यूज, कंपोजिशन के बाद क्या है आपका यूज। सुनिए, पहला कौन सा है, कोडाइट, पहला कौन सा है, कोडाइट, और रॉक रॉक। ये पता है दोनों कहां यूज किया जाता है, अंडर वाटर। सुनिएगा, ये एक्सप्लोसिव जो है ना अंडर वाटर यूज किया जाता है सर। कैसे, अब आपका यहाँ पूरे में पानी भरा हुआ था और ये नीचे एक स्टोन थी। अब भाई मैंने बोला कि भाई ये वाली स्टोन बाहर निकाल लेकर आना है। अब आप खुद सोचिए, आप दीवा-, दिवाली वाले में पटाखे वगैरह फुटा, फुटाते हैं जब, और अगर थोड़ा सा भी उसमें नमी आ गई तो पटाखा नहीं फूटता, लेकिन यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर आपका हो जाएगा, ठीक ना। अब यहाँ से भी एग्जामिनर पूछ सकता है कि रॉक रॉक इन दोनों अगर ऑप्शन में दिया है तो सबसे अच्छा इफेक्टिव कौन सा होता है, रॉक रॉक क्या होता है, मोस्ट इफेक्टिव, क्या होता है, मोस्ट इफेक्टिव।
अच्छा लिथोफैक्टर कहाँ यूज किया जाता है? टनल बनाने में, टनल बनाने में। अगर आप जब टनल, टनल बनाएंगे भाई, भाई आकिब भाई गवर्नमेंट से अच्छा कुछ भी नहीं है, समझ लो। गवर्नमेंट अगर एक बार नौकरी मिल गई ना मेरे भाई, लाइफ सुधर जाती है, समझ गए ना, लाइफ सुधर जाती है, एक बार ही पढ़ना बस। चलो डायनामाइट कहाँ यूज करते हो? Dynamite for small bore hole. आपने एक चीज देखा होगा कि डायनामाइट, डायनामाइट बिछा दिया हूं चारों तरफ, समझ गए, एक्सप्लोसिव होता है। अगला ब्ल-, ब्लास्टरिंग पाउडर और गन पाउडर। इसमें पता है ब्लास्टरिंग पाउडर और गन पाउडर में सल्फेट पैंसठ परसेंट होता है, सल्फेट आपका पैंसठ परसेंट होता है। और इसका यूज कहाँ किया जाता है? Quarrying large block, in quarrying large block, large block. आपने सुना होगा कि इसके बाद ब्लास्टरिंग पाउडर हो गया, गन पाउडर हो गया, ब्लास्टरिंग कॉटन और गन कॉटन, ब्लास्टरिंग कॉटन और गन कॉटन, गन कॉटन अगला होगा गन कॉटन। अगर जब ये होगा तो इसमें क्या होता है? नाइट्रिक एसिड होता है। इसमें क्या होता है? नाइट्रिक एसिड, नाइट्रिक एसिड होता है। और कहाँ यूज किया जाता है? Where dolomite are present, dolomite are present. आप लोग मत यूज करिए। सुनिए, आपने भगत सिंह मूवी देखी होगी तो भगत सिंह में बोलता है, जब कोर्ट में उनका बहस चल रहा होता है तो जतिन दा को बुलाते हैं, बोलते हैं बताओ कैसे बम बनाया जाता है, तो ये एक वर्ड नाम लेता है गन कर्टन, यही वाला गन कर्टन है भाई, ठीक है ना, यही गन कर्टन है। JE का वैकेंसी कब आएगा? मोनू कुमार, JE का वैकेंसी तो भाई उन्होंने बता दिया, SSC je की वैकेंसी फरवरी में आ रही है, SSC je की वैकेंसी फरवरी में आ रही है। तो ये सारा कुछ आपको क्या होना चाहिए, याद होना चाहिए। ओके चलो, अब एक पॉइंट और था, एक पॉइंट और आपको लिखवा देखिए ये हमारे नोट्स पे इस पे नहीं था तो मैं इसमें लिखवा देता हूं। चलो यहां पर बताइए, फायर रेजिस्टेंस के लिए, फायर रेजिस्टेंस के लिए कौन से स्टोन यूज करते हो? फायर रेजिस्टेंस, फायर रेजिस्टेंस के लिए कौन से यूज करते हो, ये कमेंट सेक्शन बताओ। बिल्डिंग फाउंडेशन के लिए, बिल्डिंग फाउंडेशन के लिए कौन सा यूज करते हो ये आप बता दो। इलेक्ट्रिकल स्विच बोर्ड के लिए, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक स्विच बोर्ड के लिए क्या क्या यूज करते हो? एकदम सही बात है एस। देखिए फायर रेजिस्टेंस के लिए यहाँ पर आपका फायर रेजिस्टेंस के लिए जैसे यहाँ पर लिखा जाए type of work, type of work और स्टोन। सुनिएगा, फायर रेजिस्टेंस अगर आपको बिल्डिंग बनाना ना तो क्या यूज करोगे? कंपैक्टेड सैंड स्टोन। क्या? कंपैक्टेड सैंडस्टोन। और बिल्डिंग फाउंडेशन के लिए ग्रेनाइट यूज करते हो, ग्रेनाइट। और इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होगी ना भाई 77 से 130 मेगापास्कल इसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होगी। और इलेक्ट्रिक स्विच बोर्ड के लिए आप क्या यूज करते हो? स्लेट यूज करते हो, स्लेट यूज करते हो। नोट कर लो इतना, क्या करो इतना नोट कर लो आप, इतना नोट कर लो सारा कुछ, ठीक। और यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान दे लीजिएगा, यहाँ पर ना, हाँ स्टोन मेसनरी, स्टोन मेसनरी में तो ठीक है, अभी आपको टाइप ऑफ वर्क आपने पढ़ लिया। यहाँ पर ये कुछ टूल्स हैं, ये क्या है? टूल्स हैं। और मुझे पता है कि आप पहली बार ये सारे टूल्स पढ़ रहे हैं। यहाँ पर टूल्स में आप देखिए ये कन्नी है भाई, ये आपके लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे ये काउल, ये क्राउल आप देखते होंगे, ठीक ना, ये आपका ट्रॉवेल आपका हो गया ना। ट्रॉवेल क्या करता भाई, कन्नी होती है, ठीक ना, जो हमारे घरों पर यूज होती है जब हमारा घर वगैरह बनता। क्राउबार, डिपर, जंपर क्या काम आता है, एक बात ये जंपर आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक, जंपर आपके एग्जाम में पूछा जाता है, इसका शेप पूछ लिया जाता है। ये एक ये सा सा नहीं हो गया, यहाँ पर ये सारा कुछ अभी आपको दिखा रहा हूँ, ठीक ना। ये आपका और क्या हो गया, इतना कुछ दिखा देता हूँ आपको मैं। ये छेनी हो गई, ठीक है ना, ये क्या हो गई, छेनी हो गई। बड़े ध्यान से देख लीजिएगा ये चीज़। Thank you Pallav भाई, thank you, ठीक ना। और यहाँ पर आप देख लीजिएगा ट्रॉवेल कहाँ पर यूज किया जाता है, यहाँ पर एकदम साफ साफ लिखा होगा दिस यूज द लिफ्ट और स्प्रेड मोटार, जिसको हिंदी में क्या बोल देते हो, कन्नी। क्यों हमारे यहाँ क्या बोला जाता है, कन्नी बोला जाता है ना, क्या बोला जाता है, कन्नी बोला जाता है। इसके बाद स्क्वायर क्या होगा भाई, स्क्वायर या यहाँ पर जंपर का है काम में आता है, जंपर याद रखिएगा। They are used for boring hole. अगर कोई भी स्टोन में हमको बोर करना हुआ तो क्या यूज करेंगे? जंपर। जंपर देख लीजिए कहां पर है, ये जंपर, छेनी आपकी छेनी जैसे होती, कील जैसे होती है। ओके, अगले पे हैंडसॉ क्या होता है, हैंडसॉ क्या होता है और क्रॉस कटसा क्या होता है। हैंडसॉ क्या होता है, हैंडसॉ की अगर बात किया जाए, अगर आपका स्टोन कैसा है, सॉफ्ट है, अगर आपका स्टोन कैसा सॉफ्ट है और हार्ड स्टोन हुआ तो कहाँ यूज करेंगे। अच्छा, अब आपसे मैं बता दूं, अगर आपका स्टोन हार्ड स्टोन हुआ तो क्रॉस कट सा यूज करते हो। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है कि मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि मेरे भाई आप ये बता दो, सॉफ्ट स्टोन कहाँ यूज किया जाता है और हार्ड स्टोन कहाँ पर यूज किया जाता है। कमेंट सेक्शन में बताओ, सॉफ्ट स्टोन कहाँ यूज किया जाता है और हार्ड स्टोन कहाँ पर यूज किया जाता है। सॉफ्ट स्टोन आपका यूज किया जाता है ऑर्नामेंटल वर्क, ऑर्नामेंटल वर्क में, और हार्ड स्टोन कहाँ यूज किया जाता है, कौन से मेसनरी में हार्ड स्टोन यूज किया जाता है। ब्लस्टर क्या होता है सर जी? ब्लस्टर, अच्छा ये रोड होती है भाई, सॉरी ये आप जहां सीढ़ी होती है ना यार, ये वाला बोल सकते हो भाई, ये ये सीढ़ी अगर आपने इस तरीके से बनाया है, ये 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 ब्लस्टर होता है, ठीक ना, ऑर्नामेंट, ऑर्नामेंटल वर्क के लिए। लेकिन हार्ड स्टोन कहां पर यूज करते हो? हैवी स्टोन की अगर बात करूं मैं, अगर हैवी स्टोन की बात करता हूं, हैवी स्टोन कहां पे यूज होता है? आपका रिटेनिंग वॉल के लिए। कौन सी मेसनरी के लिए? रबल मेसनरी के लिए, रबल मेसनरी के लिए, ठीक ना। ये आपके एग्जाम में आते हैं, ये आपके एग्जाम में आते हैं प्रायर में, एकदम सही बात है। हैवी स्टोन के लिए क्या? Retaining wall. अगले पे टाइप ऑफ स्टोन मेसनरी, देखिए यहाँ पर दो क्वेश्चन आते हैं टाइप ऑफ स्टोन मेसनरी में, रबल मेसनरी और आस्लर मेसनरी। कौन कौन से? रबल मेसनरी और आस्लर मेसनरी। ओके, यहाँ पर एक पॉइंट और है, हार्डनेस ऑफ कोफिशिएंट, या यहाँ पर एक पॉइंट और रहे जा रहा था, यहीं लिखवा देता हूँ, coefficient of hardness, coefficient of hardness, coefficient of, coefficient of hardness of the road कितना होगा? रोड के लिए कोफिशिएंट ऑफ हार्डनेस कितना होगा? पता कितना होगा आपका? 14 से 17 कोफिशिएंट ऑफ हार्डनेस। अच्छा, हार्डनेस, कोफिशिएंट ऑफ हार्डनेस आप निकाल लेते हो, 20 minus loss in weight by 3। और यहां पर आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें 3 आंसर आता है, नहीं 13 आंसर आता है। कितना? 13। याद है आपको? गुड इवनिंग, क्यों याद है आपको? याद है कि नहीं याद है? बताओ कोफिशिएंट ऑफ हार्डनेस का फार्मूला क्या होगा? कोफिशिएंट ऑफ हार्डनेस का फार्मूला क्या होगा? कोफिशिएंट ऑफ हार्डनेस का formula 20 minus loss in weight by three. और मैं बता दूं यहां पर मुझे ये भी बहुत अच्छे से पता है कि इसका आंसर तेरह आता है। सर ये कैसे? भाई वो मुझे पता है क्या होगा, ये कई बार, हाँ बिल्कुल होने वाला है, ये कई बार आपके एग्जाम में ऐसे देता है, बीस माइनस ये इक्कीस दे देता है, इक्कीस बाई थ्री ये सात आ जाता है, तेरह आंसर आ जाता है। समझ गए? इस तरीके से आप चपरासी से लेकर आईएएस तक में तेरह आंसर आया, सेम क्वेश्चन आया हुआ है। ओके, क्या है? सेम क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक ना। चलो यहां तक आपका हो गया रबल मैसनरी और आपका आसलर मैसनरी। मैं बता दूं एक एक वर्ड, रबल मैसनरी क्या होता है हिंदी में लिख देता हूं। रबल मैसनरी क्या होता है? जब अन, अनगढ़े पत्थर, क्या रबल मैसनरी में जब अनगढ़े पत्थर, जब अनगढ़े पत्थर यूज किए जाएं, यहां पर क्या, जब गढ़े पत्थर, ये क्या है सर? गढ़े पत्थर अनगढ़े पत्थर क्या है? अभी आपको दिखाऊंगा कि गढ़े पत्थर और अनगढ़े पत्थर क्या होते हैं। रबर मैसनरी आप पहले पहले राजाओं को देख लीजिए, जो आपने देखा होगा, शायद देखा होगा इस तरीके की दीवार बनते हुए, इस तरीके की भी ना देखे होंगे, स्क्वायर रबर मैसनरी, ये देख लीजिए, ये वाली आपने दीवार देखा होगा, ये वाली इस तरीके से, ठीक ना, ये इतना बड़ा फिर छोटा, ये बड़ा फिर छोटा, ये बड़ा, इस तरीके से आपने देखा होगा, देखे ना क्यों? बहुत ऐसे राजा होंगे जहां पर आप देखे होंगे ये इस तरीके से रबल कोर्स आपका ये होता है, ठीक ना। कोर्स आसलर, आसलर में क्या होता है? गढ़े हुए पत्थर। आसलर में क्या होता है? गढ़े पत्थर। गढ़े पत्थर मतलब तरासे हुए, यही एक वर्ड आता है कि this type of masonry build from accurately dressed stone. क्या? Accurately dressed stone with uniform and fine joint about three M M. अब एग्जामिनर आपसे ये वाला पॉइंट पूछ सकता है, आपसे एग्जामिनर तीन थ्री एम एम पूछ सकता है। ओके, ये एग्जाम में आपके पूछ सकता। अच्छा, आपको पहले, आप कई बच्चों का डाउट है, वो डाउट मैं पहले क्लियर कर देता हूं, एक मिनट रुकिएगा, वो डाउट मैं क्लियर कर देता हूं कि अगर आप बैच के बारे में पूछ रहे हैं ना, तो मैं बता दूं, बैच के बारे में आपसे बोल दूं कि यहां पर आप ये देख पा रहे होंगे ए JE, यहां पर जैसे जाएंगे SSc je, तो ये यकीन बैच यकीन 3.0 आपका स्टार्ट हो चुका है 29 दिसंबर से, और यहां पर मेरा 29 दिसंबर से बाकायदे इससे भी डेप्थ में चल के क्या bmc स्टार्ट होने वाला, क्या स्टार्ट होने वाला, bmc. और मैं बता दूं अभी जाकर एनरोल कर लीजिए, यहां पर देर नहीं करना, क्योंकि पहली क्लास आपके लिए सब ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, और कोई भी क्लास हो आपको डेली क्लास ज्वाइन करना, और पहले से एकदम मोटिवेट होकर बैठना है कि नहीं सर हम कर लेंगे। देखिएगा यहाँ पर अभी नए साल के उसमें, और ये डबल वैलिडिटी आज बस रहने वाली है, और अभी शायद फिनिश भी हो जाए आज रात पे, वैलिडिटी अभी ट्वेल्व मंथ है, तो अभी जाकर भी इनरोल कर लोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर वाई फाइव सेवन नाइन जैसे आपने अप्लाई किया, देखिए पच्चीस सौ इकसठ रुपए का पड़ेगा, एट्टी परसेंट डिस्काउंट पड़ेगा, एट्टी परसेंट आपको डिस्काउंट मिल जाएगा मेरे दोस्त। लेकिन कब, जब आप ये लगाओगे, ये आपके भाई का कूपन कोड है वाई फाइव सेवन नाइन, कोई भी डाउट होगा मैं प्रेजेंट हूं वहां पर, ठीक। और अगर आप रेलवे की भी तैयारी करना चाहते हैं कि सर कोई ऐसा बता दीजिए जहां आप एसएससी JE पे गए, ये सिविल इंजीनियरिंग का महापाइक, इसमें भी भारी डिस्काउंट है अभी। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भी एक कूपन कोड है वाई फाइव सेवन नाइन, जैसा आप इसको अप्लाई करोगे बताओ उनतीस सौ अठारह रुपये का है। जाओ फटाफट इनरोल कर लो यार, आज भर के लिए है, और नहीं अगर ये बैच फुल हो गया तो फिर दिक्कत हो यार भाई, नेक्स्ट ईयर इतनी वैकेंसी आने वाली है। देखिए अभी बिहार में आने वाली वैकेंसी यार, बिहार में जो भी वैकेंसी है आपको जैसे ही बिहार में एक चीज़ पता है, वैकेंसी आएगी दो महीने में पूरा हो जाएगा। हम बार बार आपसे बोलते हैं कि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो कभी भी वैकेंसी आ जाए आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक। तो यार आपके पास ये बैचेस होना चाहिए भाई, दो हज़ार तीन हज़ार रुपया कुछ नहीं, मैं कहता हूं अगर आप कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं तो दो दोस्त मिलाकर ले लीजिए, लेकिन जुड़िए। आप यहां पर कॉन्सेप्ट देखते हैं, ये बताओ जब कोई आदमी फ्री इतना अच्छा कॉन्सेप्ट दे सकता है तो पेड में कैसा कॉन्सेप्ट देगा। ओके, तो आप जितने भी ऐसे बच्चे हैं ना जो अभी तक इनरोल नहीं किए, जाकर मेरे दोस्त इनरोल कर लीजिए, ऐसा नहीं आपके भलाई के लिए ही बता रहे हैं, ठीक। यहां पर आपने देखा होगा आसलर मेसनरी, तो यहां पर और एक चीज मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पर आपके एग्जाम में क्वेश्चन सुनिए कैसे होता है। रबल मेसनरी क्या होता है, this is category the stone use the either undress और रफली। ओके, क्या होगा, अनड्रेस्ड होगा या तो रफली ड्रेस्ड होगा, having the wider zone. It can be further sub divided of uncoursed, coursed, random, dry, polygon और बिंट। यहां पर अभी ड्राई के बारे में आपको एक वर्ड बताऊंगा, ये पता है ड्राई इस तरीके की मैं, हाँ बिल्कुल सभी की एग्जाम की तैयारी हो जाएगी। यहां पर देखिएगा जो ड्राई, अगर आप अभी ड्राई रबल मेसनरी पढ़ाऊंगा ना, आप लोग क्या होगा एकदम भौचक्के रह जाएंगे कि सर ड्राई रबल मेसनरी में आपका मोटार ही नहीं यूज होता क्या। अभी दो साल पहले आईएएस में पूछा गया क्वेश्चन, ठीक ना, और कोई पढ़ाता नहीं है, अभी बता दो कोई पढ़ाता नहीं। Uncoursed rubble masonry, uncoursed random rubble masonry, it is the cheapest, roughest and poorest from the stone masonry. अब आपसे पोल दिया जाएगा कि सबसे पुअरेस्ट और चीपेस्ट, रफेस्ट कौन सा स्टोन मेसनरी है, ये आपसे पूछ लिया जाएगा। The stone use in this type of masonry very much very shape size directly obtained from quarrying. Uncoursed rubble masonry can be in the following. Uncoursed ransom ये आपका हो गया इस तरीके से, और ये अनकोर्स्ड स्क्वायर मसनरी हो गया, ये सारा कुछ आपको पढ़ना ही नहीं है। Dry rubble masonry, dry rubble masonry use किया जाता है, ठीक। यहां पर क्या होगा, ransom masonry without any mortar, ये लिखा हुआ।
ये मोटार कैसा है, इसमें कोई मोटार ही नहीं यूज होता भाई। ड्राई रबर मेसनरी में क्या होगा, ड्राई रबर मेसनरी में क्या होगा, मोटार ही नहीं यूज किया जाता। अब आप समझ लो, एग्जाम में ये बात पूछी गई थी, आपके एग्जाम में ये बात पूछी गई थी क्या कि यार कोई मोटार ही नहीं यूज किया जाता, ऐसी रबर में ऐसी मेसनरी का नाम बता दीजिए। किसी को विश्वास ही नहीं हुआ कि ऐसी भी कोई मेसनरी होती भी। ठीक, इसके बाद हम कहाँ आ गए, आसलर मेसनरी पे, जहां पर कुछ इस तरीके का होगा एकदम परफेक्ट पैटर्न में। अब बारी है क्वेश्चन की, अब बारी है क्वेश्चन की, तो क्वेश्चन कर लेते हैं। Which of the following is not a classification of rock from which building stone are obtain, building stone are obtain. और कल तो भाई आप भारी संख्या में जुड़िएगा, क्योंकि पता है कल जो आपका सेशन है ना, आपको टिम्बर पढ़ाऊंगा मैं। क्या पढ़ाऊंगा, टिम्बर। और एक बहुत तगड़ा सेशन होगा, एक बहुत तगड़ा सेशन कल वाला टिम्बर होगा। ठीक, टिम्बर वाला जो सेशन है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अच्छा होगा। तो चलिए फटाफट इसका आंसर बता दीजिए, फटाफट इसका आपको आंसर बताना है। पहला भाई, अगर यहां पर obtain classification of the rock which building stone, geological एकदम सही बात है, फिजिकल, केमिकल, लेकिन बायोलॉजिकल आप कहीं नहीं पढ़े होंगे, बायोलॉजिकल आप कहीं नहीं पढ़े होंगे ना। आगे चल लेते हैं, ये डोरे राइट is an example आप, डोरे मोहन नहीं, डोरे राइट, डोरे राइट किसका एग्जाम्पल है बताइए, डोरे राइट किसका एग्जाम्पल है, प्लूटोनिक, सेडिमेंट्री, हाइपरबाइसल या वोल्केनिक। झारखंड एसएससी का रिजल्ट कब आएगा? झारखंड जेएसएससी का रिजल्ट बस यार सुनने में तो आ ही रहा है कि एक ही दो महीने में आ जाना चाहिए यार, एक से दो महीने में आ जाना चाहिए। और जितने भी बच्चे रिकॉर्डिंग फॉर्म में देख रहे हैं या अभी देख रहे हैं ना, सभी से रिक्वेस्ट होती है कि भाई सेशन के अंत में आप वैल्यूएबल फीडबैक जरूर देकर जाया करिए कि सर कैसा है और क्या इसमें इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है। समझ गए, आपके लिए है इंपॉर्टेंट कि नहीं है, अगर नहीं है तो भी बताइए और भी सुधार किया जाएगा। चलिए, यहाँ पर प्लूटोनिक रॉक क्यों पड़ा? मैं अगर आपसे क्वेश्चन पूछूं कि यहाँ प्लूटोनिक रॉक पड़ा तो प्लूटोनिक रॉक के एग्जाम्पल पहले मुझे बता दीजिए आप, प्लूटोनिक रॉक के एग्जाम्पल बता दीजिए, और प्लूटोनिक रॉक क्यों पड़ा, और क्योंकि ग्रीस के जो महान दार्शनिक थे, ग्रीस के जो महान दार्शनिक थे सोक्रेटिस, सोक्रेटिस के जो शिष्य थे प्लेटो, उनके नाम पे प्लूटोनिक पड़ा, उन्होंने बताया, ग्रीस वालों ने बताया। और आपको पता होगा ग्रीस में सबसे पहले ग्रीष्मकालीन खेल जो हुआ था, ओलंपिक हुआ था, ग्रीस में हुआ था 432-35 ईस्वी में, जहां तक मुझे याद आ रहा, उसकी राजधानी एथेंस में। इन्होंने बताया कि सोक्रेटिस जो हमारे सुकरात भगवान प्लेटो जो हैं, यही पूरे बिल्डिंग और पूरे धरती को चला रहे हैं, ठीक है ना। वोल्केनिक हो गया। अच्छा, वोल्केनिक के एग्जाम्पल बता दीजिए भाई। बेसाल्ट ट्रैप, और प्लूटोनिक आपको हो गया, सेडिमेंट्री आपको पता है। अगले पे which on the following is not a physical characteristic of rock, इनमें से कौन सा फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रॉक, कौन सा फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रॉक का नहीं है? स्टेटिफाइड, अनस्टेटिफाइड, कैलकरस, फोलिएटेड, बताओ। फिजिकल क्लासिफिकेशन ऑफ रॉक कौन सा आंसर होगा? यहां मैं बताऊं आपका आंसर क्या होगा, कैलकरस। सुनिएगा, ये आपका केमिकल है, ये आपका केमिकल क्लासिफिकेशन। आपको जितने भी क्वेश्चन देखने को मिल रहे होंगे ना, सारे नए ही नए आपको देख, देखने को मिल रहे होंगे। अगले पे, in which of the following rock clay, clay predominant, clay या तो कहीं कहीं आपका एलुमिना भी लिखा मिल जाएगा, क्ले और एलुमिना, और इनके एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, आर्जिलेसियस। और इनके एग्जाम्पल की अगर बात किया जाए क्या क्या हो जाएगा, स्लेट हो जाएगा, लेटेराइट हो जाएगा और केओलिन हो जाएगा। पूरी पीडीएफ आपको भेज देता हूं, याद रखिएगा। कैलकरस में आपका चूना सीएओ की प्रधानता हो जाती है, सिलिसियस में एसआईओ2 का हो जाता है, सीएओ में आपका मार्बल आ जाता है और लाइमस्टोन आ जाता है, लाइमस्टोन आ जाता है, और मार्ल भी लिख सकते हो, बाकी बचे हुए SiO2 में डाल सकते हैं आप। Thank you. ठीक, ये सारा कुछ ऑल्केनिक रॉक का एग्जाम्पल मैंने अभी आपको लिखवा दिया है, बेसाल्ट और ट्रैप। इस तरीके से अगर आप पढ़ेंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको सफलता जरूर मिलेगी। अगला बता देंगे, अगला क्या होगा, अगर इसका answer augite from crystal of shape, इसका जो ऑगाइट फॉर्म जो क्रिस्टल्स है ना, इसका शेप कैसे होता है बता दीजिए। I hope शायद आप पहली बार सुने होंगे, कैसा होता है ये बता दीजिए। स्क्वायर होता है, सर्कुलर होता है, ऑक्टागोनल होता है, कैसा होता है शेप इसका? कोई है ऐसा जो बता सके? ऑगिट जो होता है ना, इसका शेप कैसे होता है? हेक्सागोनल होता है। इसका शेप कैसे होता है? हेक्सागोनल होता है। ठीक, यहां पर ये क्रॉस कट सा देख लीजिएगा, हार्ड स्टोन के लिए क्रॉस कट जाली यूज किया जाता है और सॉफ्ट स्टोन के लिए हैंड सा। ये वाला शायद मुझे ऐसा लगा भूल गया था क्या मैं, मेरे दिमाग में आया। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। यहाँ पर ये भाई एक क्रिस्टल का फॉर्म है, वो आपको याद ऐसे याद करना पड़ेगा, ठीक ना। हेक्सागोनल, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। किसका आंसर था? वैभव, वेरी गुड। इनके लिए क्लैपिंग होनी चाहिए मेरे दोस्त, मतलब आपको ऐसे ही आपको आंसर बताना चाहिए, बताना चाहिए। विक्की का भी सही है और एस यंग का भी सही है यार, thank you यार। रियली यार, जब आपका इतना अप्रिसिएट आंसर आता है और इतना एक्यूरेट आंसर आता ना तो दिल खुश हो जाता। स्मिथ टेस्ट अभी बताया हूं, स्मिथ टेस्ट आपका क्या बताता है? ये एक औजार है भाई, क्या है औजार?
या औजार या पार्टिकल समझ लीजिए, पार्टिकल होता है, उसका शेप कैसा होता है, एक डिफिनिट शेप का होता है। Smith test is use to find, Smith test काहे के लिए किया जाता है, और स्मिथ टेस्ट आपका ड्यूरेबल के लिए किया जाता है। देखिए टफनेस के लिए नहीं किया जाता, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के लिए नहीं किया जाता। Presence of soluble material in sample of stone, क्या होगा, presence of soluble material sample of stone, stone में जितना भी हमारे प्रेजेंट होगा सॉल्युबल मटेरियल, और ये क्या बताता है, सुकून, क्या बताता है, सॉल्युबिलिटी, ड्यूरेबिलिटी, क्या durability. Thank you, thank you Ashish and love you. For a stone to be used a road road work, तो coefficient of the hardness should be greater than, किससे ज्यादा होना चाहिए बताओ। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बताइए। Coefficient of hardness should be greater than, किससे ज्यादा होना चाहिए, किससे ज्यादा होना चाहिए, सात से, सत्रह से, पंद्रह से, सत्रह से, किससे, सात, दस, पंद्रह, सत्रह। यहां पर मैंने आपको क्या लिखाया हूं, चौदह से सत्रह, तो किससे ज्यादा होना चाहिए बताइए। ऑप्शन क्या होगा यहां पर, आपका ऑप्शन क्या होगा, अगर यहां पर ऑप्शन आप देखोगे किससे ज्यादा होना चाहिए, चौदह से सत्रह के बीच में होना चाहिए, तो सी पार्ट आपका आंसर आएगा, पंद्रह से ऊपर। क्या पंद्रह से ऊपर होना चाहिए, ठीक। डी पार्ट नहीं प्रतीक्षा, डी पार्ट नहीं होगा, सी पार्ट सही होगा, सी पार्ट आपका सही होगा। ओके, कौन सा पार्ट सही होगा, सी पार्ट सही होगा। भाई चौदह से सत्रह आपका मिनिमम, तीस से ज्यादा यार, चौदह के बाद क्या आएगा, पंद्रह, ग्रेटर देन पंद्रह ही हो सकता है, पंद्रह के ऊपर आपके दोनों आंसर आ सकते हैं। अब ये भी बात बता दूं मैं, एग्जामिनर की मर्जी, आप ये भी मान सकता, सत्रह भी मान सकता, पंद्रह भी मान सकता। और इसकी रेंज क्या होगा, रेंज इसकी चौदह से सत्रह होती है, ठीक। तो यहां पर जो एग्जैक्ट आंसर आपका आएगा फिफ्टीन आएगा। अगला basalt is example of, basalt किसका एग्जाम्पल बताइए, क्यों मेरे भाई, बेसाल्ट किसका एग्जाम्पल है? बेसाल्ट आपका सेडिमेंट्री नहीं है, वोल्केनिक नहीं, मेटामॉर्फिक नहीं है, बेसाल्ट आपका वोल्केनिक है। बेसाल्ट किसका? वोल्केनिक। और वोल्केनिक को क्या बोला जाता है? एक्सट्रूसिव भी बोल दिया जाता है, समझ गए। वोल्केनिक को क्या बोल दिया जाता है? एक्सट्रूसिव भी बोल दिया जाता है। अगला, which of the following fact about gypsum is not correct? Gypsum के लिए कौन सा नहीं करेक्ट बताओ। Which of the following fact about gypsum is not correct? Gypsum के लिए कौन सा करेक्ट नहीं है? It is hydrated sulphate of calcium, एकदम सही बात बोल रहा भाई। It has excellent solubility in water, यार ये बात नहीं है, जिप्सम पानी में सॉल्युबिलिटी नहीं एक्सीलेंट होती। ओके, यहां पर it is white in the pure state, ये भी बात सही भाई। और it is solubility in water is extremely poor, बहुत यार देखिए अब मुझे आंसर नहीं पता था, लेकिन इन दोनों में दोनों चीजें क्या लिखी हुई है, डिफरेंट लिखी हुई है। क्या लिखी हुई है? डिफरेंट लिखी हुई है। जब ये दोनों डिफरेंट लिखी हुई है तो मुझे पता है ये दोनों ऑप्शन सही, ये दोनों बातों में से कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा तो एक ऑप्शन आपको टिक लगाना है। बताइए कौन सा पार्ट सही होगा, मेरे लाल बताओ कौन सा पार्ट सही होगा? It has excellent solubility in water, आपका बी पार्ट सही होगा। आपका कौन सा पार्ट सही होगा? आपका बी पार्ट सही होगा। और आपको एक चीज ये भी बता दूं कि अभी जस्ट मेरे क्लास के जस्ट आफ्टर आठ बजे से रजत, रजत सर की क्लास होगी, तो जरूर जुड़िएगा रजत सर में, क्योंकि जान नहीं रहे हो वो भी वहाँ पर सर्वेइंग क्लियर कर रहे हैं, यहाँ पर bmc क्लियर कर रहा हूँ मेरे पहले, और आर के सर एफएम क्लियर कर रहे हैं। एक वर्टिकल का तीन तीन सब्जेक्ट फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पढ़ाया जा रहा और एक एडवांस लेवल पर पढ़ाया जा रहा, ठीक ना, याद रखिएगा। अब अगर मैं बात करूं आपसे कि प्योर स्टेट हो गया, अच्छा white in the pure state, ठीक बात है, चलो ठीक ना। जिप्सम की अगर मैं बात करूं तो ज-, अब आपको स्टोन में लेकर नहीं जाना चाहता, समझ गए, आपको स्टोन में लेकर मैं नहीं जाना चाहता यहां पर कि स्टोन में लेकर जाऊं। तो ये सेशन आज इतना ही रहा। आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको सेशन कैसा लगा। ये सेशन इतना ही, आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कैसा लगा। और कल याद रखिएगा, कल याद रखिएगा, कल मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं, कल मैं आपको पढ़ाऊंगा टिम्बर, और दिल खुश कर दूंगा आपका, समझ गए, आपका दिल खुश हो जाएगा। पूरी की पूरी पीडीएफ अभी आपको भेज दूंगा, और कमेंट सेक्शन में एक बार बताएंगे आप लोग सेशन कैसा लगा मेरे दोस्त, क्यों ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइए। अब आप अपने डाउट पूछ लीजिए, अब अगर आपके पास कोई डाउट है तो डाउट मुझसे पूछ लीजिए, कोई भी डाउट अगर आपको है तो आप प्लीज मुझसे पूछ लीजिए, कोई डाउट है। और अगर अभी इनरोल करना चाहते हैं तो जाकर इनरोल कर लीजिएगा, और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आप वाई फाइव सेवन नाइन ही कूपन कोड लगाइएगा, ठीक। कोई भी डाउट है तो ज़रूर बताइएगा। हैवी मज़ा आ गया, वेरी गुड यार। बस आप लोग ऐसे ही प्यार बनाए रहें, ऐसे ही सपोर्ट करते रहें मेरे दोस्त। मैं गारंटी देता हूं कि ये सेशन आप लोगों के लिए एक मील का पत्थर साबित होगा जब आपका सिलेक्शन होगा तो। और आप लोग अपने डाउट पूछ सकते हैं भाई, अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे ना पूछ सकते हैं। आपको अगर और भी कोई डाउट है, ठीक, तो आप लोग ऐसे ही प्यार बनाए रखें भाई। और, और अगर कोई भी डाउट है कहीं पर तो प्लीज़ आप मुझसे पूछिए, एक बड़े भाई के नाते, एक छोटे भाई के नाते, एक दोस्त के नाते और एक टीचर के नाते, जो भी आप समझते हैं डाउट पूछिए। बस एक काम करिए कि आप लोग पढ़ाई करो यार, जितना मोटिवेट हो सकते हो उतना मोटिवेट होकर पढ़ाई करिए। आपको मैं बता दूं सिलेक्शन आपका होगा। और सर क्वेश्चन प्रैक्टिस कहाँ से करें? जितेंद्र भाई यूट्यूब पर ही मेरा सेशन पड़ा हुआ है, यूट्यूब पर ही मेरे इतने सेशन ऑब्जेक्टिव वाले पड़े हुए ना, अगर आप वो कर डालेंगे तो हो जाएगा। और ये जो सेशन है ये कॉन्सेप्ट मंडे टू फ्राइडे हमारा कॉन्सेप्ट चलता है, सैटरडे संडे हमारे ऑब्जेक्टिव चलते हैं।
ओके, तो फिर आज के लिए अलविदा, मिले आपसे कल फिर। लेकिन कल एक काम करिएगा कि आप लोग थोड़ा सा और भी अपने यार दोस्तों को भी बुला लीजिएगा। क्यों यार, यहाँ पर नहीं कोई बुक नहीं है, civil engineering shorts MCQ book name कोई भी बुक नहीं है। बिल्कुल दीपू अभी स्टार्ट करिए, टाइम है ही नहीं हमारे पास, टाइम ही तो नहीं है। ओके चलो, bye bye, love you and thank you, जय हिंद।